हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं हेल्थ हैन की ओर चैनल मैं आपका दोस्त अंकित आर्रे आज आपको बताऊंगा पुर्षों में बच्चों में शीगर पतन शुपन दोश निली शुकरण वीरे का पतला होना पेशाव से जुड़ी ही लिंक से जुड़ी ही हर शमस्या का रा कामबान उपाई जी हां तो दोस्तों वीडियो के साथन तक बने रही है क्योंकि ऐसा नुख्सका आपको बताएंगे जो आपको कहीं नहीं मिलेगा और गैरेंटी आपको यहां पर मैं दे रहा हूं कि डैफनिलेटली काम करेगा तो दोस्तों बात करते हैं इसी के उपर तो दोस्तों जीलियों को शूपन दोस निल सुक्राणू, भिरिया का पदला होना, शीगर पतन, शूपन दोस की समझ्सेय हैं तो दोस्तों उनको करना क्या है? सबसे पहले आपको लेना है अश्वगंदा जी हाँ पचास ग्राम पचास ग्राम आपको लेना है सफेद मूसली और पचास ग्राम आपको लेना है गोखरू और पचास ग्राम आपको लेना है शतावरी और पचास ग्राम आपको लेने है कोच के बीच जी हैं 50 ग्राम पंसारी के दुकान से आपको लेने हैं दुबारे से एक बार फिर सुनिए अर्शुर गंदा 50 ग्राम सफेद मुशली 50 ग्राम घोखरू 50 ग्राम सतावरी 50 ग्राम कौच के बीच 50 ग्राम इन सब को 50 ग्रामी क्वांटिटी में लेकर आना है पंसारी के दुकान से और इने मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में आपको इने आपस में मिलाने के बाद इनका आपको चूरन बना लेना है मिक्से में पीस लेना है और मिलाने के पीस ने के बाद पोडर बना लेना है सुबह साम खाली पेट आपको एक चमच दूद के साथ इसे लेना है निरंतर दस तिन या पंदर दिन का सब योग करने पर आप देखेंगे कि आपके शरीर में जितनी भी समस्या थी निल शुक्राणू, शुक्न दो, वीरे का पतला होना इन सब समस्या से आपको निजाद मिल जाएगी दोस्तो अजमाई हुई चीज है, परिशित चीज है बहुत लोगों को इससे लाव हुआ है, आप इसका लाव उठाइए तो दोस्तो वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शियर कर दें और मैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहे हैं, तो दोस्तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए दोस्तों